मैं आपको बताना चाहूँगा आपके रोंक टेक खड़े हो जाएंगे 1983 में इंडिया वल्ड कप जीता देखो आप सुनो मज़ितार बाद 1983 में इंडिया ने वेस्ट इंडिस को हरा दिया घटना सुनिए मज़ा है वेस्ट इंडिस 74 का वल्ड कप जीता 79 का जीता कलाइव लॉइड की फिलोसफी अलग थी जो केप्टन था वेस्ट इंडिस की उसकी फिलोसफी में आउल्ड राउंडर शब्द नहीं था पांच बल्ले बाज पांच गेंदबाज एक कीपर 11 के टीप बल्ले बाज को गेंद करने नहीं आती थी गेंदबाज को बल्ला पकनने नहीं आता लेकिन इस फिलोसफी से उसने बीस साल रूल किया क्रिक्ट को 74 में जीते 79 में जीते 83 में वर्ड कप का फाइनल चल रहा है और इंडिया स्कोर 183 इंडिया स्कोर 183 माई डिफेंस और रिचर्ड आया बैटिंग करने कि उस्ते तेरा गेंदेखेनी आठ चौके मारे कपिल शर्मा को मारे रोजर बिनी को मारे हिला दिया लेक्स तो तो खतम करो घर जा और कपिल दीव ने रिचर्ड का कैच पकड़ा मैच पलड़ गया वेस्टेंडिस 139 पे आला वेस्टेंडिस समझ नहीं आया हुआ उनको ऐ ऐसा ही चलगा हुआ है कि साला यह दो टके का टीम वेस्टेंडिस ने रूल किया था जनाब लोग कामते थे मेलकम मार्शल छाला छे फुट का आदमी 90 की स्पीड से गेंद बास था वो सबसे पहला आदमी वो साला कहते हैं कि एंपायर के पीछे से भाग किया था बल्लेवा मार के शेर को पेड़ पर चड़ जया वेस्टेंडिस वर्ड का भारा इंडिया घर आ गया मुझा देखे वेस्टेंडिस ने बीसी सी आई से रिकोस्ट किया कि हमको इंडिया के साथ वंडे और टेस सीरीज खेल लिए इनकी ऐसी की तैसी सीरिसली बीसी से इने सब कर लिया वेव कूफों को आबैर मुझे मार और रख के मार वेस्टेंडिस की टीम के मैक्सिमम प्लेयर कभी जो इंडिया आते ही नहीं थे कि इनके पास क्या जाके खेलना है बच्चों को क्या मारें सारे लोग वेस्टेंडिस के इंडिया चे वेस्ट इंडीजी जीतंद इंडिया जीता अक डेट डेट समय से वंड़े हरा है इन हो डेट डेट समय स्कूर काड होता था मैं उसमें सिर्व लिखा होता था कैच कीपर ज्रमालमार्ण nie mam aard कैच icra dazu जोन बोलulator मालकम मार्ण यही छोता था, 6 के 6 वटे इंडिया हार गया, Western इस ने समझा दिया, ति गल्ती से हो गया था, अब कहानिया खतम नहीं होई, 6 टैस्ट मेच भी है साला इसके बाद, 6 टैस्ट भी है, पहला टैस्ट मेच, Western इस साड़े 3 दिन में जीता, इनिंग और 200 रंसे, अभी तो पूरी इंडियन मीडिया में पेपर में ये चला कि इंडिया तुक्के से वर्लकप जीत गए तुक्के से चला जिससे जीता उसने तो पेलदिया साला है गर में घुषका मारा 6-0 से वंडे हराया पहला मैच धाई थाड़े तीन दिन में खतम हो गया और मेलकम मार्चल ने 12 विकिट लिए 8 बोल्ड मारे साले ने उसका गेंडीज नहीं दिखता किसी को दूसरे मैच से पहले कनकारी की मनो वग्यानिक बुलाए गए और कौंसलिंग सेशन हुआ सुनील कावासकर सुनील कावासकर का कौंसलिंग सेशन हो रहा है और सुनील कावासकर का कौंसलिंग सेशन में बोल रहा है एक लीडर कि अगर मेलकम मार्चल दुनिया के सबसे खतरनाक ये अदवाज है हैं तो तुम दुनिया के सबसे खतरनाक बले बाज हो चेंज यूर अटिटूड फ्रॉम डिफेंस तु अटैक वाट यू आ दोएंग को आसकर को ऐसा लगा जैसे जाम मत ने हनुमान जी को याद दिला दिया हो शक्तियां तेरी माकियां किसके ऐसे कि कैसे साले उस से हुए श साला रहा होगा कोई सेकिंड मैच फिरोज्शा कोटला सक्ते बाज बोलते हैं तीन दिन में खतम हो जाएगा रहे हैं वेस्टन डिजने टांस जिता और इंडिया को बैटिंग करने को दिया जाओ मैलकम मार्शल के सामने सुनिल गावास मैं आपको बताना चाहूंगा पहले आवर में गावास करने मार्शल को चार चौके मारे हैं फोर फोर पहले आवर में और लंच तक गावास करने 107 गिये नोट आउट लंच से पहले गावास कर स्कोर 107 अगेंस वेस्टन डीस एक चीज़ बदल गया और मेका मार्शल अपनी आटो बाइगाफिव में लिखते हैं कि जब गावास कर ने उस पहले आवरे मुझे चार चौके मारे एक बात समझ में आ गया कि इंडियन क्रिकेट यहां से बदल जाएगा कि इंडियन क्रिकेट यहां से बदल जाएगा क्या बदल गया चांते हैं वहीं का वास कर पहले था वहीं इंडियन टीम पहले थी लेकिन उनका एक्टिट्टूड चेंज हुआ दुनिया में सब कुछ यह लेकर निकलना लगता है तो हम भी कर सकते हैं रहे भाई